Hello दोस्तों, ये है मेरे साथ में tvs raider 125 और इस video में मैं आपको देने वाला हूँ इसका एक detailed review.
They call me a god. They call me a god.
Tvs Raider 125 cc segment के अंदर आती है। इसी सेगमेंट में आपको Bajaj Pulsar NS 125, Hero Xtreme 125 R जैसी मोटरसाइकिल्स मिलती हैं। अब बात करें tvs raider 125 के अंदर आपको क्या कुछ खास ऑफर किया जाता है, तो सबसे पहले लुक एंड डिजाइन की बात करते हैं। दिखने में बाइक जो है वो काफ़ी अच्छी नजर आती है, हालांकि लुक्स जो है वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करते हैं। हो सकता है आपको raider 125 बहुत ज़्यादा पसंद आए या फिर ऐसा हो सकता है ना आए, तो आप वो मुझे कॉमेंट में बता सकते हो। फीचर्स की बात करूँ तो एलईडी हेडलाइट सेटअप आपको देखने को मिलेगा। फ्यूल टैंक आपको काफ़ी मस्कुलर लुक ऑफर करता है। टैंक एक्सटेंशन के साथ में बाइक आती है। डुअल टोन टाइप के पेंट स्कीम्स आपको इसमें देखने को मिलते हैं जो कि इसको काफ़ी अच्छी लुक देते हैं। और टेल सेक्शन में अगर बात करोगे तो वहां पर भी आपको एलईडी टेल लैम्प सेटअप मिलता है, हेलोजन टर्न इंडिकेटर्स हैं। ओवरऑल लुक्स एंड डिज़ाइन की बात करूं तो बाइक दिखने में काफ़ी अच्छी नज़र आती है। स्प्लिट सीट सेटअप आपको मिलता है, हालांकि सिंगल सीट वेरिएंट भी आता है, तो वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, आपको सिंगल सीट चाहिए स्प्लिट सीट चाहिए। लेकिन लुक्स के मामले में तो बाइक टेन ऑन टेन है। आपको हर एक जगह से बाइक की लुक जो है वो काफ़ी अच्छी नज़र आती है। इंजन मड कवर वगैरह भी दिया गया है जो कि बॉडी कलर के साथ में आता है, तो दिखने में ये काफ़ी अच्छा नज़र आता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो 125 सीसी सेगमेंट में वैसे तो आपको एक से बढ़कर एक मोटरसाइकिल मिलती है, लेकिन tvs raider इस सेगमेंट में परफॉर्मेंस के मामले में सबसे खास है। बड़ी वजह है इसका इंजन। इस बाइक के अंदर आपको first in segment three valve engine offer किया जाता है, जो कि इस सेगमेंट में कोई और बाइक ऑफर नहीं करती। और इस थ्री वॉल्व इंजन के साथ में यूज की जाती है एयर प्लस ऑयल technology, जो इसको अपने सेगमेंट में सबसे एडवांस बनाती है। और यही वजह है ये मोटरसाइकिल आपको ऑफर करती है 8.37 किलोवाट की पावर और 11.2 न्यूटन मीटर का टॉर्क। 0 टू 60 ये बाइक करती है 5.9 सेकंड में, जो कि अपने सेगमेंट में काफी फास्ट है। और पांच गियर के साथ में आपको tvs raider देखने को मिलती है। अब राइड एक्सपीरियंस की बात करें कि चलने में बाइक कैसी फील देती है, तो दो मोड टीवीएस यहाँ पर आपको ऑफर करता है, इको और पावर। इको मोड में जब आप बाइक को चलाओगे तो आरपीएम कुछ लिमिट होते हैं, जिसकी वजह से top speed जो है वो 101 के आसपास आपको मिलेगी। और अगर आपको ज़्यादा स्पीड चाहिए तो आप पावर मोड में स्विच कर सकते हो। पावर मोड में जैसे ही आप स्विच करोगे तो बाइक की परफॉर्मेंस में आपको सडन एक चेंज नज़र आएगा। बाइक का ओवरऑल पिकअप जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और top speed भी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। इस बाइक के साथ में मैंने 118 किलोमीटर प्रति घंटे की top speed जो है वो पकड़ी है, जो जो कि इस सेगमेंट के हिसाब से अगर आप देखोगे तो काफ़ी फास्ट है। इससे पहले मेरे पास हीरो एक्सट्रीम 125 आर भी आई थी, वो लास्ट 114 116 जाती है, तो raider उससे भी थोड़ी सी फास्ट है। और इसकी स्पीड फास्ट होने की एक बड़ी वजह इसका वजन भी है। ये मोटरसाइकिल आपको मिलती है 123 किलोग्राम वजन के साथ में। लाइट वेट होने की वजह से tvs raider के अंदर आपको ज़्यादा अच्छी पावर एंड परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। और जब आप इस बाइक को चलाते हो तो पावर आपको फील भी होती है, स्पेशली जब आप पावर मोड में बाइक को चलाते हो तो आपको नेकेड स्पोर्ट बाइक वाला फील देती है। पावर एंड परफॉर्मेंस के अंदर बाइक जो है वो काफ़ी ज़बरदस्त है, साथ ही बाइक की हैंडलिंग काफ़ी ज़बरदस्त है। लाइट वेट होने की वजह से बाइक काफ़ी एजाइल है, जिसकी वजह से आप ट्रैफिक वगैरह में बहुत ही आराम से इस बाइक को निकाल सकते हो और ट्रैफिक वगैरह में जब आप कट्स वगैरह लेते हो तो आपको एक कॉन्फिडेंस रहता है बाइक के साथ में, क्योंकि एक तो पावर आपको इसमें कंटिन्यूसली ज़बरदस्त मिल रही है। दूसरा बाइक की स्टेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है, एकदम बाइक जो है वो स्टेबल रहती है, ज़रा सा भी आपको ये फील नहीं होता है कि बाइक अनस्टेबल हो रही है या आपके कंट्रोल से बाहर जा रही है। तो कंट्रोल और स्टेबिलिटी के मामले में भी बाइक जो है वो आपको काफ़ी ज़बरदस्त मिलती है। अब बात करें सस्पेंशन सेटअप की, सस्पेंशन कैसा है, कंफर्ट कैसा है, तो कंफर्ट में मैं इसकी सीट को भी इंक्लूड करूंगा। ये मोटरसाइकिल सेवन एट्टी एम एम की सीट हाइट के साथ में आती है, जिसकी वजह से हर तरह की हाइट का बंदा जो है वो इसको आराम से चला सकता है। चाहे आप शॉर्ट हाइट राइडर हैं या आपकी हाइट का कोई इशू नहीं है, दोनों ही तरह के राइडर जो हैं वो काफ़ी कंफर्टेबल इस बाइक को चला सकते हैं। मेरी हाइट फाइव फीट एट इंच है, दोनों पैर आराम से आते हैं। वज़न वगैरह मेरा जो है वो सत्तर पचहत्तर के आसपास है, तो बहुत ज़्यादा हैवी वेट भी नहीं हूँ, जिसकी वजह से बाइक पे अच्छा कंट्रोल मुझे मिलता है। और पिलियन सीट मुझे इसकी काफ़ी अच्छी लगी। नेकेड लुक होने के बाद, स्पोर्टी कैरेक्टर होने के बाद भी पिलियन सीट हाइट काफ़ी ज़्यादा ऊंची नहीं है, जिसकी वजह से जो 125 सीसी सेगमेंट वाला कस्टमर है उसको सारी चीज़ें अपनी बाइक के साथ करनी है, उसको फैमिली यूजेज में भी बाइक को लेना है और अपने पर्सनल यूज़ में भी लेना है। तो फैमिली के हिसाब से अगर आप देखो, आपको मदर को बिठाना है, वाइफ को बिठाना है, गर्लफ्रेंड को बिठाना है, तो पिलियन सीट जो है वो ऊँची नहीं है, जिसकी वजह से हर तरह का पिलियन आपके साथ कंफर्टेबली बैठ सकता है। वो आपसे पिलियन सीट के लिए तो बिल्कुल शिकायत नहीं करने वाला है, जो कि इस सेगमेंट की दूसरी बाइक्स के साथ में एक बड़ी प्रॉब्लम है। चाहे आप एक्सट्रीम 125 आर की बात करो या पल्सर एन एस 125 की बात करो, नेकेड लुक्स तो आपको वो दोनों बाइक में अच्छी मिलेगी, लेकिन पिलियन सीट हाइट इतनी ज़्यादा है कि फीमेल्स स्पेशली जो मदर्स हैं उनको आप नहीं बिठा सकते हो। और मैं ये ऑलरेडी टेस्ट कर चुका हूँ, एक्सट्रीम 125 आर और TVS Raider दोनों के साथ में अपनी मदर को बिठाया मैंने, तो मेरी मदर जो है वो रेडर पर बैठने के लिए एकदम तैयार थी और एकदम कंफर्टेबली बैठ पाई। एक्सट्रीम की सीट देखकर तो उनका एकदम मन ही नहीं किया और वो बैठी ही नहीं, उन्होंने मना करते कि इतनी ऊंची बाइक पे तो मैं नहीं बैठ सकती। तो ये एक चीज़ है जो कि TVS Raider के फेवर में बहुत ज़्यादा जाएगी अगर आप ऐसी बाइक लेना चाहते हो जिसके साथ में आपको फैमिली यूज़ भी करना है और अकेले भी चलना है, तो वहाँ पे तो भाई रेडर आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। इसके बाद में अगर मैं बात करूँ सस्पेंशन की, तो फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन है, रियर के अंदर मोनोशॉक सस्पेंशन है। काफ़ी कंफर्टेबल राइड आपको ये बाइक ऑफर करती है। सस्पेंशन के मामले में कहीं से कहीं तक कोई भी कमी आपको इस बाइक के साथ तो नज़र नहीं आने वाली। फीचर्स की अगर बात करोगे तो भाई TVS Raider 125 एक ऐसी मोटरसाइकिल है जो कि 125 सीसी सेगमेंट के अंदर ऐसे ऐसे फीचर्स ऑफर करती है जो कि 125 सीसी की तो कोई बाइक आपको ऑफर नहीं करने वाली। 125 छोड़िए, आप 150 160 सीसी में भी अगर जाओगे ना तो ऐसे फीचर्स तो आपको कोई और बाइक ऑफर नहीं करेगी। यहाँ पर टीवीएस आपको दे रहा है 5 इंच का colour TFT display, adaptive display है। यहाँ पर सेंसर आपको देखने को मिलता है, यानी कि धूप है छाँव है तो डिस्प्ले जो है अपने हिसाब से देखता है और लाइट जो है अपने हिसाब से सेट कर लेगा। धूप में ब्राइटनेस जो है वो फुल रहेगी और रात के समय में नाइट मोड में ऑटोमेटिकली डिस्प्ले आपका स्विच कर जाता है। इसके अलावा इको पावर मोड जैसे ही आप बटन से स्विच करोगे तो वहाँ पर डिस्प्ले में आपको चेंज नजर आएगा।
और इस डिस्प्ले के अंदर आपको ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती हैं जो कि इस सेगमेंट में कोई और बाइक नहीं देता। जैसे आप बाइक बंद करोगे तो टोटल आपने कितना राइड किया, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर मिलेंगी। इसके बाद जैसे ही आप बाइक को ऑन करते हो तो इसी डिस्प्ले पर आपको नजर आएगा कि भाई सबसे पहले हेलमेट लगाइए, उसके बाद साइड स्टैंड हटाइए। दो बार आपको ये दो तीन बार रिमाइंडर आता है साइड स्टैंड हटाने का। उसके बाद में यहाँ पर आपको ट्रिप ए ट्रिप बी मिलता है, ओडोमीटर मिलता है, रेंज आपको मिलती है, कितना फ्यूल आपके पास है, उसमें कितने किलोमीटर आप चलोगे वो आप यहाँ देख सकते हो, एवरेज स्पीड आप देख सकते हो और आ, सारी डिटेल्स आपको उसमें मिलती हैं। साथ ही स्मार्ट एक्स कनेक्ट के साथ आता है तो मोबाइल कनेक्टिविटी है, फ़ोन आप कनेक्ट कर सकते हो, turn by turn navigation first in segment TVS Raider 125 में सिर्फ ऑफर किया जाता है। टर्न बाय टर्न नेविगेशन इस्तेमाल कर सकते हो, 99 कनेक्टेड फीचर्स हैं, वॉइस असिस्टेंट के साथ में बाइक आती है। यहाँ हैंडल बार के ऊपर आपको ये आई बटन मिलेगा जिसके साथ में अगर आपने फ़ोन कनेक्ट किया हुआ है तो फिर आप वॉइस कमांड फीचर्स का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और मीटर टॉगल करने के लिए आपको मेन्यू बटन मिलता है जिसके साथ में आप मल्टीपल चीज़ें यहाँ पर एक्सेस कर सकते हो और रियल टाइम माइलेज वगैरह सारी चीज़ें आपको यहाँ पर शो होती हैं। तो फीचर्स ऐसे ऐसे दे दिए हैं 125 सीसी सेगमेंट के अंदर टीवीएस ने, जो आपको इस सेगमेंट में कोई और ऑफर ही नहीं करता। डिस्प्ले के साथ साथ आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिलता है। यूटिलिटी के लिए आपको रियर सीट के नीचे एक अच्छा स्पेस मिलता है, तो अगर आपको कोई अपना ज़रूरत का सामान रखना है वो आप रख सकते हो। जैसे बारिश वगैरह में अगर आप बाइक चला रहे हो, आपको फ़ोन सेफ जगह पर कहीं रखना है तो आप सीट के नीचे रख सकते हो, जिससे कि पानी वगैरह से आपका फ़ोन जो है वो सेफ रहे। तो इस तरह के यूटिलिटी स्पेसेस वगैरह भी इस सेगमेंट में कोई और बाइक आपको ऑफर नहीं करती, जो आपको TVS Raider 125 में मिल जाता है। ब्रेक्स की बात करोगे तो भाई फ्रंट में डिस्क ब्रेक है, रियर के अंदर आपको ड्रम ब्रेक मिलता है, कॉम्बी ब्रेक सेटअप है। फ्रंट में 240 mm का पेटल डिस्क दिया है जो कि आपको काफ़ी अच्छी ब्रेक बाइट ऑफर करता है। साथ ही कॉम्बी ब्रेक सिस्टम होने की वजह से आपको ब्रेकिंग के अंदर अच्छा कॉन्फिडेंस मिलता है, स्टेबिलिटी मिलती है। ओवरऑल ब्रेकिंग की बात करूं तो ब्रेकिंग मुझे काफ़ी अच्छी मिली, दोनों ही व्हील्स के अंदर आपको अच्छी ब्रेकिंग बाइट्स मिलती हैं और कॉम्बी ब्रेक सिस्टम होने की वजह से स्टेबिलिटी के अंदर कोई इशू नहीं है। बाइक जो है वो एकदम स्टेबली रुकती है, ग्रिप वगैरह आपको अच्छी मिलती है टायर्स के साथ में भी। आगे आपको एट्टी बाई हंड्रेड सेक्शन का टायर मिलता है और रियर में आपको हंड्रेड बाई एट्टी सेक्शन का टायर मिलता है। ट्यूबलेस टायर्स कंपनियाँ ऑफर करती है सत्रह इंच के अलॉय के साथ में। ब्रेकिंग और टायर की ग्रिप दोनों ही आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। उसके अंदर भी अगर आप देखोगे तो कोई बड़ी शिकायत आपको नहीं मिलने वाली। ओवरऑल अगर आप TVS Raider 125 को देखो तो 125 सीसी सेगमेंट के अंदर काफ़ी अच्छा पैकेज है। इसके साथ में टीवीएस आपको मल्टीपल वेरिएंट्स के ऑप्शन भी देता है, यानी कि आपको इसमें सिंगल सीट वेरिएंट मिलता है जो कि बेस मॉडल आप कह सकते हो। उसके बाद स्प्लिट सीट एडिशन आता है, उसके बाद सुपर स्क्वाड एडिशन है, फिर आपको टॉप मॉडल मिलता है ये जो कि स्मार्ट एक्स कनेक्ट है, जहाँ पर आपको आ, फुल डिजिटल डिस्प्ले देखने को मिलेगा पाँच इंच का कलर टीएफटी। बाकी बेस मॉडल से टॉप मॉडल तक आपको डिजिटल डिस्प्ले ही कंपनी ऑफर करती है। इसके अलावा इसके अंदर आपको कंपनी टोटल पांच कलर ऑप्शंस देती है और दो स्पेशल एडिशन के अंदर आते हैं। जो सुपर स्क्वाड एडिशन है उसमें आपको आयरन मैन और ब्लैक पैंथर देखने को मिलेगा। उसके अलावा पांच कलर ऑप्शंस आपको मिलते हैं और मल्टीपल वेरिएंट ऑप्शन होने की वजह से कीमत के अंदर भी आपको अलग अलग वेरिएंट के साथ अलग अलग कीमत देखने को मिलेगी।
कीमत की बात कर लें तो बेस मॉडल की कीमत शुरू होती है नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ से एक्स शोरूम और टॉप मॉडल की कीमत आती है एक लाख तीन हज़ार यानी कि one lakh three thousand four hundred rupees के आसपास एक्स शोरूम। तो बेस टू टॉप आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो आपको कौन सा वेरिएंट लेना है, किस वेरिएंट में आपको ज़्यादा फीचर मिल रहे हैं, ज़्यादा अच्छी चीज़ आपको मिल रही है, उसके हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी TVS Raider के अंदर एक और अच्छी चीज़ आपको मिलती है, वो है टीवीएस की इंटेलिगो टेक्नोलॉजी, यानी कि ये एक आइडियल स्टार्ट स्टॉप टेक्नोलॉजी है। बाइक अगर आप रोड पर लेकर निकले हो, रेड लाइट वगैरह है, सिग्नल पे बाइक आपने रोकी तो बाइक खुद से जो है वो इंजन को कट ऑफ कर देती है, जिससे कि आपका फ्यूल जो है वो सेव हो। और जैसे ही आप क्लच प्रेस करके एक्सेलरेटर दोगे तो बाइक वापस से स्टार्ट हो जाएगी और आप बाइक को लेकर चल सकते हो। तो ये इंटेलिगो टेक्नोलॉजी वाला फीचर ये भी रेडर को अपने सेगमेंट में काफी एडवांस बनाता है। करें किसको खरीदनी चाहिए किसको नहीं खरीदनी चाहिए, तो ओवरऑल देखो स्पोर्टी लुक अगर आपको चाहिए 125 सीसी सेगमेंट के अंदर अच्छी माइलेज अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए तो आप बिल्कुल TVS Raider 125 की तरफ जा सकते हो। हाँ, फीचर्स वगैरह के अंदर आपको फुल्ली लोडेड फीचर्स यहाँ पर मिलते हैं, स्पोर्टी कैरेक्टर आपको यहाँ पर मिलता है। और अगर आप एक कम बजट के अंदर स्पोर्ट्स बाइक लेने का मज़ा चाहते हो तो आप TVS Raider 125 कंसिडर कर सकते हो। आपको ओवरऑल TVS Raider 125 कैसी लगती है आप मुझे कमेंट में बताओ। ये डिटेल्ड वीडियो आपको कैसा लगा, इसके बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करो। और ऐसे ही डिटेल्ड न्यूज़ रिव्यूज़ कंपैरिजंस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करो।